तो हेलो दोस्तों, आज देखिए आप करने वाले हैं बैक और Biceps का ताबड़तोड़ वर्कआउट। अगर आपको लीन गेन करना है अपने Biceps को और बैक को, तो चलिए करते हैं वर्कआउट। पहला वर्कआउट इस तरीके से लेना, सारे वर्कआउट हम एडवांस करेंगे। इस वर्कआउट के अंदर लोअर बैक को बिल्कुल टाइट रखें और कोहनियाँ बिल्कुल पास से लेते हुए बैक के नीचे तक लाएं, होल्ड करें, फिर स्क्वीज, फिर रिलीज करें। बहुत इफेक्टिव वर्कआउट है, इस वर्कआउट को करके देखें आप, बहुत इफेक्टिवली फ़र्क आने वाला है। उसके बाद सेकंड वर्कआउट हमें लेना है, जैसे हम सिटी ड्राइंग लेते हैं इसी तरीके से आपको एक बेंच लेना है, थोड़ा सा इंक्लाइन लेवल पे उसे सेट करना है और उसके बाद में फील your muscle. Her workout के अंदर में आपको अपने मसल को कनेक्ट करना है आपके माइंड के साथ और इस तरीके से यहाँ स्क्वीज, होल्ड, रिलीज। ये बहुत प्यारा जो एक वे है, आपको मूवमेंट करना है। नेगेटिव पोस्चर जब करेंगे आप, उसके बाद yes, hold and slowly release, ये बहुत इफेक्ट करता है। अगर आपका पॉजिटिव पोस्चर और नेगेटिव पोस्चर दोनों अगर आप स्लोली करते हैं तो इफेक्टिवली आपकी मसल पे असर आता ही है। ये है उसके बाद वाला वर्कआउट। ये स्ट्रेट आर्म बहुत इफेक्टिव वर्कआउट है और इसे भी थोड़ा सा इंक्लाइन करके करें। हम लोग स्ट्रेट होकर करते हैं या बिल्कुल बेंड होकर करते हैं, तो उस तरीके से करके देखें। और उसके बाद अपना जो सिंपल है फ्रंट लैट पुल डाउन, इसे करें आप, इफेक्टिवली करें, होल्ड, स्क्वीज, डाउन, रिलीज। इस तरीके से करेंगे तो बहुत इफेक्टिव फर्क आने वाला है। और उसके बाद मैंने लिया Biceps का वर्कआउट। बिल्कुल फ्लैट बारबल लेके आपने बारबल कर्ल करनी है Biceps के लिए, लेकिन विद सपोर्टेड। आपकी बैक सपोर्ट रहेगी क्योंकि हिलना डुलना नहीं है, हाथ एक जगह फ्रीज रहेंगे, मूवमेंट बड़ी इफेक्टिव है, तो इसे ट्राई करके देखें आप। एक्चुअली मसल इतनी जल्दी फटीक तक जाता है, इस मूवमेंट को ज़रूर ट्राई करें आप। जो आप स्टैंडिंग बारबल कर लेते हैं उसकी तुलना में पीछे सपोर्ट लेके जब करके देखें, बहुत इफेक्टिवली फ़र्क आने वाला है। उसके बाद फिर हम चलते हैं नेक्स्ट वर्कआउट पे। नेक्स्ट वर्कआउट मैंने लिया, आप जब जब प्रीचर कर लेते हैं उसी का सब्सटीट्यूट है, बहुत इफेक्टिव है। ये देखिए ओल्ड स्कूल रूल है, बहुत अच्छा असर आता है आपकी पीक पे, तो इस वर्कआउट को भी ज़रूर अप्लाई करें आप। और इन सभी वर्कआउट को आप कनेक्टेड करें थ्री सेट्स के साथ में और रेपिटेशन रखें बारह से पंद्रह। अब ये वाला सेट देखिए आप, ये बहुत इफेक्टिव है। हम हैमर करते हैं, हैमर कर्ल जब हम करते हैं डंबल्स के साथ में, उसी तरीके से आपको रोप लेनी है, आगे थोड़ा सा बैंड होना है एंड जस्ट होल्ड डाउन, इस तरीके से। बहुत इफेक्टिव है, बहुत फर्क आने वाला है। ये एडवांस लेवल वर्कआउट है। तो ये वर्कआउट में चलिए करते हैं नेक्स्ट वर्कआउट। और ये देखिए आप, ये आपको इंक्लाइन पे जब आप डंबल कर्ल करते हैं, इसमें कोहनियाँ बिल्कुल सीधी रहेंगी एंड पीक को बिल्कुल टाइट करना है, कोशिश करना है, महसूस करना है अपने वर्कआउट को, जितना महसूस करेंगे उतना ज़्यादा इफेक्टिवली आपको फ़र्क आने वाला है। एक्चुअली इंसेन वर्कआउट है ये आपकी Biceps पीक के लिए। तो चलिए करते हैं नेक्स्ट वर्कआउट। नेक्स्ट वर्कआउट में मैंने लिया कंसंट्रेशन कर्ल, और ये workout actually again effective for your peak. आज हमने जितने भी Biceps के वर्कआउट किए हैं वो पीक से रिलेटेड किए हैं। और ये बैक और Biceps का जो मेरा mini vlog है, अगर आपको ये अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसको लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो ये बहुत इफेक्टिव वर्कआउट है, इसको भी आप लें और जिस तरीके से महसूस करके ये हाँ ऊपर लेके आना है, होल्ड स्क्वीज डाउन। उसके बाद क्लोज ग्रिप से आपको बारबल कर्ल करनी है, लिटिल बैंड, आगे थोड़ा बैंड होके, पहले हमने सपोर्टेड किया, अभी थोड़ा सा आगे बैंड होके करना है। और इसमें भी आपके पीक पे बहुत फर्क आने वाला है क्योंकि कोहनियाँ आपको एक जगह लॉक करके करनी है। मूवमेंट आपके सिर्फ Biceps की होगी, मसल की होगी और आपको फ्रीज रखना है पूरी बॉडी को। और ये देखिए effectively next workout for your forearm, effectively workout है यार। ये देखिए आप रिवर्स ग्रिप से फोर आर्म कर्ल जब आप करते हैं इफेक्टफुली फ़र्क आने वाला है। One of the best workout for your forearm और ये बहुत अच्छा वर्कआउट है। इसे आप करने के बाद इसके भी आप तीन से चार सेट ले सकते हैं और रेपिटेशन पंद्रह से बीस। अगर ब्लॉग आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you so much for watching.